आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि निष्ठुर का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले निष्ठुर का अर्थ समझते हैं। निष्ठुर का अर्थ होता है कठोर, निर्दयी या बेरहम, यानी कि जो कठोर हो, निर्दयी हो, जिसमें दया न हो या जिसमें रहम ना हो, उसे हम निष्ठुर कहते हैं। तो निष्ठुर का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा करुण, और करुण का अर्थ होता है दयालु, करुणामय या दयनीय। तो आइए अब हम निष्ठुर और करुण को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि उसके निष्ठुर व्यवहार ने सभी को आहत कर दिया, या फिर आप कह सकते हैं उसने अपने करुण व्यवहार से सबका दिल जीत लिया, या फिर आप कह सकते हैं उसके निष्ठुर रवैये से सभी उससे घृणा करते हैं। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं कि उसके करुण रवैये से या उसके करुण रवैये के कारण सभी उससे प्रेम करते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।